आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है sin x plus cos दो एक्स एक्स का मान माइनस पाई से पाई के बीच के उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान निकाले। चलिए दोस्तों, इस प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पे दोस्तों दिए गए फलन को हम एफ एक्स के बराबर मान लेंगे। ये आ जाएगा sin x plus cos दो एक्स के बराबर। और दोस्तों इसके उच्चिष्ट या निम्निष्ट मान ज्ञात करने के लिए हम सबसे पहले इस फलन का अवकलन कर देंगे x के सापेक्ष। तो हमारे पास आ जाएगा f डैश एक्स बराबर sin x का अवकलन आ जाएगा cos x के बराबर और cos दो एक्स का अवकलन आ जाएगा माइनस का दो गुना साइन दो एक्स के बराबर। अब दोस्तों हम इसके अवकलन के मान को शून्य के बराबर कर देंगे। तो देख सकते हैं एफ डैश एक्स आ जाएगा cos x माइनस दो गुना साइन दो एक्स के बराबर और यह बराबर होगा शून्य के। जैसा कि दोस्तों त्रिकोणमिति में हमने एक सूत्र पढ़ा है साइन दो एक्स बराबर होता है दो गुना साइन एक्स गुना कॉस एक्स के बराबर। तो इस सूत्र की मदद से दोस्तों इसे हम लिख सकते हैं, यहाँ पे आ जाएगा कॉस एक्स और साइन दो एक्स को हम लिख लेंगे दो गुना साइन एक्स गुना कॉस एक्स और इसमें जब माइनस दो का गुना होगा तो यह आ जाएगा माइनस का चार गुना साइन एक्स गुना कॉस एक्स और यह बराबर होगा शून्य के। अब दोस्तों इस पूरे व्यंजक से हम कॉस एक्स का कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा एक माइनस यहाँ से आ जाएगा चार गुना साइन एक्स, ठीक है, यह बराबर होगा शून्य के। देख सकते हैं यह शून्य के बराबर होगा जब कॉस एक्स का मान या तो शून्य हो या फिर एक माइनस चार गुना साइन एक्स का मान शून्य के बराबर हो। यहाँ से दोस्तों जब हम sin x का मान निकालेंगे तो यह आ जाएगा एक बटा चार के बराबर। जैसा कि दोस्तों हम जानते हैं कि cos दो थीटा बराबर होता है एक माइनस दो गुना साइन वर्ग थीटा के। तो जब दोस्तों हम cos दो एक्स का मान निकालेंगे तो देख सकते हैं यह आ जाएगा एक माइनस दो गुना साइन वर्ग एक्स के बराबर और sin x का मान एक बटा चार है तो यह आ जाएगा एक बटा चार के वर्ग के बराबर। तो यहाँ से देख सकते हैं यह आ जाएगा एक माइनस दो गुना एक बटा चार का वर्ग, यह आ जाएगा एक बटा सोलह, दो का भाग करेंगे इसमें तो यह आठ बार में कटेगा। तो यहाँ से देख सकते हैं एक माइनस एक बटा आठ यह आ जाएगा सात बटा आठ के बराबर, जो कि हमारा cos दो एक्स का मान है। अब दोस्तों हम फलन एफ एक्स का द्वितीय अवकलज ज्ञात करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास एफ डबल डैश एक्स आ जाएगा। देख सकते हैं cos x का अवकलन आ जाएगा माइनस का sin x, यहाँ से आ जाएगा माइनस और दो गुना साइन दो एक्स का अवकलन आ जाएगा चार गुना कॉस दो एक्स के बराबर। यहाँ पे दोस्तों हम देख सकते हैं जब cos x बराबर शून्य रखेंगे द्वितीय अवकलज में तो देख सकते हैं हमारे पास आ जाएगा f डबल डैश एक्स बराबर, और दोस्तों जब cos x का मान शून्य के बराबर होगा तो sin x का मान एक के बराबर होगा, क्योंकि cos x शून्य के बराबर होता है जब x का मान पाई बटा दो हो। तो यहाँ पे दोस्तों sin x के जगह पे एक रख देंगे तो यह आ जाएगा माइनस का एक माइनस यहाँ से आ जाएगा चार गुना कॉस दो एक्स। जैसा कि दोस्तों हम जानते हैं कि कॉस दो एक्स को हम लिख सकते हैं दो गुना कॉस वर्ग एक्स माइनस एक के बराबर। चूंकि कॉस एक्स का मान शून्य है तो यहाँ पे शून्य रखेंगे तो देख सकते हैं ये आ जाएगा माइनस एक के बराबर। तो यहाँ पे माइनस एक का गुना हो जाएगा तो ये आ जाएगा माइनस एक और माइनस चार गुना माइनस एक ये आ जाएगा प्लस चार। तो दोस्तों चार माइनस एक ये आ जाएगा तीन के बराबर, जो कि धनात्मक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं द्वितीय अवकलज का मान cos x बराबर शून्य पे धनात्मक आया है। तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि जब फलन में cos x का मान शून्य रखेंगे तो हमारे पास फलन का मान निम्निष्ठ आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम लिख लेंगे हमारे पास फलन का निम्निष्ठ मान आ जाएगा। यहाँ पे हम लिख लेंगे फलन का निम्निष्ठ मान, यह दोस्तों बराबर होगा, देख सकते हैं sin x का मान आ जाएगा एक के बराबर प्लस cos दो एक्स को हमने लिखा है दो गुना cos वर्ग x माइनस एक, cos x का मान शून्य होगा तो दोस्तों हमारे पास आ जाएगा इसका मान माइनस एक। देख सकते हैं यह आ जाएगा एक माइनस एक जो कि शून्य के बराबर होगा, तो इसका निम्निष्ठ मान शून्य के बराबर आ गया। अब दोस्तों जब हम sin x का मान एक बटा चार लेंगे और द्वितीय अवकलज का मान ज्ञात करेंगे तो देख सकते हैं हमारे पास आ जाएगा एफ डबल डैश एक्स बराबर sin x के जगह पे आ जाएगा एक बटा चार, तो यहाँ पे लिख लेंगे माइनस एक बटा चार माइनस चार गुना कॉस दो एक्स। देख सकते हैं दोस्तों जब sin x का मान एक बटा चार रखा था तो हमारे पास cos दो एक्स का मान सात बटा आठ के बराबर आया था। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे सात बटा आठ, चार का भाग करेंगे आठ में तो दो बार में कटेगा। यहाँ से हमारे पास आ जाएगा माइनस एक बटा चार माइनस सात बटा दो। इसे दोस्तों जब हम सरल करेंगे तो देख सकते हैं यह आ जाएगा माइनस एक माइनस चौदह, तो यह आ जाएगा माइनस पंद्रह बटा चार के बराबर, जो कि दोस्तों ऋणात्मक है। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास द्वितीय अवकलज का मान ऋणात्मक आया है। तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि जब हम फलन में sin x का मान एक बटा चार रखेंगे तो फलन का मान उच्चिष्ट होगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम लिख लेंगे हमारे पास फलन का उच्चिष्ट मान आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं फलन हमारे पास था sin x प्लस cos दो एक्स, तो दोस्तों sin x का मान रख लेंगे एक बटा चार और cos दो एक्स का मान हमारे पास आया था सात बटा आठ के बराबर। इन दोनों को जब सरल करेंगे तो देख सकते हैं चार आठ का लघुत्तम आ जाएगा आठ के बराबर। यहाँ पे आ जाएगा दो प्लस यहाँ से आ जाएगा सात, तो इसे हम लिख सकते हैं दो प्लस सात नौ और इसके बटा में आ जाएगा आठ। तो दोस्तों ये हमारे पास उच्चिष्ट मान आ जाएगा फलन का। तो ये हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको इस प्रश्न का हल समझ में आया होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।